नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM result के बारे में जानने वाले हैं। जैसे कि आप सबको अपने रिजल्ट का बेसब्री से इंतज़ार है, जैसे आप सबने आंसर की मिला लिए होंगे तो सबको अपना रॉ मार्क पता चल गया होगा कि हमें कितना मार्क कट के आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों ने गलतियां भी ज़्यादा किए हैं। जैसे कि अगर 50 क्वेश्चन सही किए हैं या 40 क्वेश्चन सही किए हैं, बहुत सारे 28 भी क्वेश्चन सही किए हैं, फिर भी उसको 12, 15 ऐसे 20 करके भी गलतियां हो रहे हैं। जैसे कि हमें पता चल चले हैं, कुछ अभ्यर्थियों ने बताए हैं, तो गलतियां भी हुआ है, मतलब ज़्यादा नंबर में गलतियां भी हुए हैं। तो उससे आपका वन फोर्थ उसमें निगेटिव मार्क था, तो उस अनुसार आप सब ने अपना मार्क पता कर लिए होंगे कि हमें फाइनली कितना मार्क आ रहे हैं। उसी में थोड़ा बहुत आपका मार्क इंक्रीज करेगा नॉर्मलाइजेशन से, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन ज़रूर होगा। हम आपको शुरू से ही बताते आ रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन आप लोगों में ज़रूर होगा, क्योंकि ये नौ शिफ्टों में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है और एक से अधिक शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट होता है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन होता है किसी भी एग्ज़ाम में, ये एग्ज़ाम का रूल है। तो आप लोगों में भी नॉर्मलाइजेशन ज़रूर होगा, आप लोग का भी थोड़ा सा नंबर इंक्रीज ज़रूर करेंगे, सारे अभ्यर्थियों का इंक्रीज ही करता है जनरली, या तो उतना रह जाएगा नहीं तो इंक्रीज ही करेंगे, कमेगा नहीं, थोड़ा बहुत इंक्रीज सबका करेगा ही। और जिसका शिफ्ट हार्ड होंगे उसको थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज करेंगे, और उसने यदि नंबर ऑफ निगेटिव क्वेश्चन कम लिए होंगे उस पर भी डिपेंड करते हैं। तो कट ऑफ मार्क ये भी हम आपको बताएंगे, आपका कट ऑफ क्या रहने वाले हैं, काउंसलिंग के लिए आपका कट ऑफ क्या रहेंगे, काउंसलिंग में जब आप सबको बुलाया जाएगा कितने अभ्यर्थियों को बुलाए जाएंगे, आपका कट ऑफ क्या रहेंगे ये हम आपको बताएंगे। साथ ही आपके रिजल्ट को लेकर आप सबको जो इंतज़ार है कि हमारा रिजल्ट कब तक आ जाएंगे, तो वो भी हम आपको सारी जानकारियाँ देने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो जैसे कि यदि हम बात करें जो आप लोगों को ऑब्जेक्शन राइज करने का जो लिंक दिया गया था वो आप लोग देख सकते हैं, उसका डेट अब समाप्त हो चुका है। जैसे कि उनका डेट 18 तक ही थे और उसका डेट फाइनली समाप्त हो गया। आप देख सकते हैं अठारह जनवरी तक ही इसका था और ये आप लोगों का हो गया ऑब्जेक्शन राइज सारे अभ्यर्थियों के, सारे अभ्यर्थियों ने अपना आंसर भी मिला लिए। तो अब आप लोगों के रिजल्ट में देरी नहीं होंगी, जल्द बहुत जल्द आपको अपना रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। आप लोग तैयार रहिए। और जैसे कि आप सबका जो संविदा का जिक्र किए थे या हायर एजुकेशन का, उन सारे को तो बुला ही लिए गए थे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के लिए, क्योंकि कट ऑफ मार्क जो दिया जाएगा काउंसलिंग के लिए, तो उन सारे चीज़ों को नंबर ऐड किए जाएंगे। और उसके बाद काउंसलिंग में क्या-क्या आपका डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं वो भी हम आपको बताएंगे, और आप लोगों को कट ऑफ भी हम एग्जैक्ट बताएंगे। लेकिन आप लोग अपना रॉ मार्क ज़रूर भेजें, जो आपका रॉ मार्क आ रहा है कट के, वो मार्क अपना ज़रूर भेजें। जी किसी को फोर्टी आ रहा है, किसी को तीस आ रहा है, किसी को उससे भी कम आ रहे हैं, तीस से नीचे कितने हैं या पच्चीस से नीचे कितने हैं और चालीस से ऊपर कितने अभ्यर्थी है और पैंतीस से ऊपर कितने अभ्यर्थी है। ये सारे अभ्यर्थी अपना कमेंट्स में अगर एग्जैक्ट मार्क लिखना नहीं चाहते हैं तो ये बता दीजिए कि तीस से ऊपर है या चालीस से ऊपर है, पच्चीस से कम है या बीस से भी कम है। तो आप लोग ज़रूर ये बताएँ ताकि हम आपको एग्जैक्ट जो कटअप है वो हम आपके सामने रख सकें और आ, जो BTSC का कट ऑफ आए तो पता चले कि ऐसा ही कट ऑफ हमने आपको बताए थे। तो आप लोग का मार्क पता चलेगा, उस अनुसार ही पता चल पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों का मार्क मिला है और अभ्यर्थियों को मिलेगा तो और एग्जैक्ट हमें पता चल पाएगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी का मार्क आएंगे तो उसी रेंज में कट ऑफ को भी रखा जाता है। ये मतलब किसी भी एग्ज़ाम का नियम है, क्योंकि पास तो उसी अभ्यर्थी को करना है, तो जिस अनुसार उसका गया है का मार्क्स उसी अनुसार उसका कट ऑफ भी डिफाइंड किए जाते हैं। तो आप लोग ज़रूर अपना मार्क्स कमेंट सेक्शन में लिखें। Thank you.